नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो Study in Canada से रिलेटेड रहेगी, जैन और मई इनटेक से रिलेटेड, जिन्होंने 2023 में कनाडा में पढ़ने के लिए जाना है। बड़ा कंपटीशन है, धड़ाधड़ बच्चे क्रेज़ी हैं कनाडा जाने के लिए। अभी मतलब कनाडा का भेड़ चाल ज़्यादा है। मैंने फिर बताया, मतलब देखा देखी आप अपना एडमिशन या वीज़ा ना डालें जी वो बच्चे चले गए तो मैं भी चला जाऊं। आपकी रिसर्च बहुत ही इम्पोर्टेंट है किसी भी कंट्री में जाने से पहले। पढ़ने वाली कंट्रीज़ देखिए, डिप्लोमा करने के लिए बच्चे जा रहे हैं तो उनका आप देखिए कि आफ्टर डिप्लोमा उनका क्या आईक्यू लेवल रहेगा। अगर आपने अपने बच्चों को विदेशों में फर्दर स्टडीज़ के लिए भेजना है तो एटलीस्ट आपकी रिसर्च कंट्रीज़ की एज़ वेल एज़ यूनिवर्सिटीज़ की बहुत इम्पोर्टेंट है। भेड़ चाल को अवॉइड करने की कोशिश करें। अगर ऐसा करते रहेंगे तो उसमें किसका नुकसान है, आपका अपना नुकसान है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं कुछ यूनिवर्सिटीज़ और colleges के बारे में डिस्कस करूंगा जिन्होंने कनाडा के अंदर जनवरी और मई में जाना है। उन colleges की हंड्रेड परसेंट से, ये अगर थर्टी पर, मैं ये भी बता दूं कितने परसेंट से, टेन परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट की एप्लीकेशन वेवर्स हैं। मतलब विदाउट एप्लीकेशन फ़ीस देकर आप अपना एडमिशन ले सकते हैं, जहां आपको टेन परसेंट मिल सकता है, ट्वेंटी परसेंट मिल सकता है या फिफ्टी परसेंट एप्लीकेशन फ़ीस के ऊपर डिस्काउंट मिल सकता है, जो मैं कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ आपको बताने जा रहा हूँ। पहली वीडियोस में भी मैंने लगातार बताया है कि हम ऑलवेज़ आइदर कोई भी कंट्री है तो हम सिर्फ पब्लिक फंडेड या पब्लिक यूनिवर्सिटी या पब्लिक colleges में ही बच्चों को विदेशों में पढ़ने के लिए भेजते हैं। उसके पीछे बहुत सारे रीज़न्स हैं, हमारी पुरानी वीडियोस में आप जाकर देख सकते हैं। रीज़न्स क्या है कि वीज़ा रिफ्यूज़्ड होने के बाद बच्चों के वहाँ पर पैसे फंस जाते हैं। ये कनाडा का हाल नहीं है जैसे क्यूबिक में हुआ है, वहाँ पर ब्लैक लिस्ट colleges हुए थे। ये हर एक कंट्री के अंदर प्रॉब्लम्स रही हैं, चाहे यूके की हिस्ट्री उठाकर देख ले, चाहे ऑस्ट्रेलिया की, चाहे यूएसए की, चाहे शेंगन की। तो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं तो उनके पैरामीटर्स हैं, तो इवन कुछ यूनिवर्सिटीज़ में फ़ीसें आपको बाद में भेजनी पड़ती है। अभी पहले I think तीन चार दिन पहले ही मैंने एक वीडियो डाली थी कि फ़्रांस के जो फ्रांस में जिन बच्चों ने अपने एडमिशन्स और वीज़ाज़ अप्लाई किए थे वहाँ के प्राइवेट colleges में रिफ्यूज़ल्स के बाद भी उनके वहाँ सर वहाँ से पैसे नहीं आए। इसी तरीके से हमारे पास स्पेन में भी ऐसे बच्चों की कंप्लेंट्स आई हैं, जर्मनी से भी ऐसे बच्चों की कंप्लेंट्स आई हैं, माल्टा से भी ऐसे बच्चों की कंप्लेंट आई है, ग्रीस से भी, पोलैंड से भी।
प्राइवेट, कोई प्राइवेट वाले इमीडिएटली एडमिशन्स भेज देते हैं। तो मैं अपने टॉपिक के ऊपर आता है, हमारे पास हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शंस हैं। आपकी प्रोफाइल देखने के बाद we are suggesting कि आपको कहाँ जाना चाहिए। तो कनाडा में अगर आपने इन कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में जाना है तो आपको अप टू हंड्रेड परसेंट तक का वेवर मिल सकता है एप्लीकेशन फ़ीस के ऊपर। तो सबसे पहले मैं hundred percent application fee waivers colleges के बारे में डिस्कस करूंगा। नॉर्दर्न कॉलेज में आपको मिल सकता है, फैंशियो कॉलेज में मिल सकता है, फैंशियो कॉलेज जो लंदन में है, टोरंटो में है, लैम्बटन कॉलेज में मिल सकता है, यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट में मिल सकता है, एसेंडा स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में मिल सकता है, फ्रेसर इंटरनेशनल कॉलेज में मिल सकता है, इंटरनेशनल कॉलेज ऑफ मैनिटोबा में मिल सकता है, टोरंटो मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी में मिल, यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल कॉलेज में मिल सकता है, विलफ्रिड इंटरनेशनल कॉलेज में मिल सकता है, ओल्ड्स कॉलेज, इनमें आपको हंड्रेड परसेंट एप्लीकेशन वेवर मिल सकता है अगर आपने इन कॉलेजेस में अप्लाई करना है। तो उसके अलावा जिन कॉलेजेस में फिफ्टी परसेंट एप्लीकेशन वेवर्स हैं, जॉर्जियन कॉलेज है, नॉर्दर्न कॉलेज है, दोहरम कॉलेज है, जॉर्जियन कॉलेज का अलग कैंपस है बैरियर वाला, फिल्म फ्लेमिंग कॉलेज है, वहाँ पर आपको ये फिफ्टी परसेंट तक एप्लीकेशन वेवर मिल सकता है। Thirty percent application fee waivers के भी मैं यूनिवर्सिटी कॉलेज के नाम बताऊंगा। University of Win Windsor, university of New Brunswick में मिल सकता है, लेक हेड यूनिवर्सिटी में मिल सकता है, यूनिवर्सिटी ऑफ लेथ लेथब्रिज में मिल सकता है। Ten percent application fee waivers उन यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज के बारे में बात करूंगा। ब्रॉक यूनिवर्सिटी है, विल्फ्रिड लॉरियर यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ विक्टोरिया है, यूनिवर्सिटी ऑफ विनिपेग है, university of Prince Edward Island है, university of Northern British Columbia है, रॉयल रोड यूनिवर्सिटी है, वैंकूवर आइलैंड यूनिवर्सिटी है, कैपली कैप कैपिलानो यूनिवर्सिटी है, सस्कैचुअन पॉलिटेक्निक है, नॉर्क्वेस्ट कॉलेज है, अलेक्जेंड्रा कॉलेज है, कोक्विटलम कॉलेज है। ये जितने भी मैंने कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के नाम बताए हैं, अप टू हंड्रेड परसेंट तक आप अपना एप्लीकेशन वेवर ले सकते हैं। और बेनिफिट क्या है अगर Crown Immigration के थ्रू आप अपना कनाडा का वीज़ा अप्लाई करते हैं? हमारे पास टोटल ट्रांसपेरेंसी है। पहले सबसे पहले ये बता दें, कोई भी किसी भी बच्चे का कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं, कोई पासपोर्ट नहीं लेते हैं। पासपोर्ट भी आपके घर के एड्रेस पर आएगा जब आपका वीज़ा ग्रांट होता है। आपकी जीसी की तक हम आपके साथ शेयर करते हैं, आपका ईमेल व्हाट्सएप क्रिएट किया है वो बच्चे तक हम शेयर करते हैं। ऐसी ओपन चीज़ें अगर कोई आपको प्रोवाइड करता है तो उन एजेंसीज़ के थ्रू अपना कनाडा का वीज़ा अप्लाई करने की कोशिश करें।
बहुत ही टेक्निकल है। प्रोफाइल देखने के बाद बता देंगे कि आपकी प्रोफाइल पर कितने परसेंट चांसेस हैं। कभी भी हंड्रेड परसेंट की गारंटी नहीं देंगे, आपको परसेंटेज बताई जा सकती है कि आपकी कितनी परसेंट है। रिफ्यूज़ होता है तो उसके ऊपर रिप्रेजेंटेशन किस वे से बनानी है, रीअप्लाई किस वे से करना है, वो भी सिर्फ हमारी जो पंद्रह से बीस हज़ार की एडवांस फीस ली जाती है उसी में ही आपका अप्लाई भी, रीअप्लाई भी। इवन हमारे पास हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शंस हैं। उसके बाद भी आप चाहते हैं, रिफ्यूज़ल आने के बाद भी आप चाहते हैं कि अभी मुझे अनदर कंट्रीज़ के ऑप्शंस दिए जाएं, तो मैं कनाडा से बेस्ट कंट्रीज़ के ऑप्शंस भी आपको प्रोवाइड कर सकता हूं उसी पंद्रह हज़ार के अंदर। अगर आपको ऐसे फीचर्स, ऐसी फैसिलिटीज़ अनदर कंसल्टेंट देता है कि you will put the application through that consultant. हमारी फ़ीस जो बाकी की है जब आपका वीज़ा ग्रांट हो जाता है, not a admission, visa grant के बाद हम अपनी रिमेनिंग फ़ीस लेते हैं। ऐसे ऐसे benefits we are provided to the clients. Even कल आपने टूरिस्ट वीज़ा, अपनी स्पाउस का ओपन वर्क परमिट या टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना है, अपने पेरेंट्स का सुपर वीज़ा अप्लाई करना है, इवन उस कंट्री में जाने के बाद if you are looking to apply the visa of another countries, क्योंकि हमारे थ्रू जो भी बच्चा किसी भी कंट्री में जाता है वहाँ जाने के बाद भी हमारी सर्विसेज ऑनलाइन हायर करता है, वहाँ से उसने अपने यूएस का वीज़ा अप्लाई करना है, ऑस्ट्रेलिया का अप्लाई करना है, न्यूजीलैंड का, व्हाट्सएवर कंट्री का अप्लाई करना है, उसमें भी Crown Immigration उनको ऑनलाइन सर्विसेज देती है, क्योंकि उनको पता चल जाता है कि टेस्ट क्या है और इनका नेचर क्या है। और सर्विसेज तो हम ऑलवेज ही बताते हैं कि यहाँ पर किसी भी टाइप की कोई ब्लैकमेलिंग नहीं है, ऑलवेज ओपनली बताया जाता है व्हाट्सएवर आपकी प्रोफाइल के ऊपर जो भी हमने अपना रिव्यू देना होता है। तो कनाडा से रिलेटेड मेरे चैनल के ऊपर नंबर ऑफ वीडियोज़ है, अगर उनको भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.